ctet 2020 की टॉप 10 की सबसे जबरदस्त वीडियो हिंदी भाषा में लेकर आ गया हूं आपके सामने। एक एक ऐसा क्वेश्चन जिसको देखकर आप बोलेंगे वाह मजा आ गया, क्योंकि आपको पूरी पूरी वीडियो देखने के बाद यह भी नहीं पता लगेगा कब ये वीडियो खत्म हो गई है, क्योंकि आप इतने खो जाएंगे इस वीडियो में, क्योंकि जबरदस्त इतने क्वेश्चन है। तो पूरी वीडियो को देखना है दोस्त, CTET की तैयारी कर रहे हो नहीं छोड़ सकते इस वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। उससे पहले हमारे back to school के एंड्रॉइड एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लो। दस हजार से ज्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल कर चुके हैं। CTET का जो एग्जाम आएगा 90% से ज्यादा इसी के अंदर से आ जाएगा, तो जल्दी से इंस्टॉल करें। और आपके आपकी तरह स्टूडेंट सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, मोहम्मद शाकिब जिया और अरुण जाधव, इन्होंने कल सब्सक्रिप्शन लिया, आप भी लीजिए। किस वेट में हैं आप? तो जैसा मैंने बोला, आज की इस वीडियो में टॉप टेन वीडियोस की सीरीज में नई वीडियो लेकर आया हूं हिंदी भाषा की, जिसके एक एक क्वेश्चन को देखते ही मजा आ जाएगा आपको। पहला क्वेश्चन देखते हैं, सागर की आग के लिए यूज होने वाला शब्द कौन सा है? बताइए। दवाग्री, जठराग्री, बाड़वाग्री या वनाग्री? आंसर बताइए क्या होगा। देखिए, सागर की आग का मतलब होता है बाड़वाग्री। अब ये जो दूसरे शब्द हैं उनको देखते हैं। सबसे पहले तो अनेक अनेक शब्दों में से एक शब्द या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। भाषा में कई शब्दों के स्थान पर जब हम एक शब्द बोलकर अपनी भाषा को प्रभावशाली और आकर्षक बनाते हैं तो उसे बोलते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करना। जैसे कि बाड़वाग्री का मतलब होता है सागर की आग, और ये जो बाकी के रह गए, जठराग्री का मतलब होता है पेट की आग, वनाग्री का मतलब होता है वन की आग। ठीक है, तो आंसर होगा बाड़वाग्री, सागर की आग। अगला क्वेश्चन है, युद्ध करने का इच्छुक, बहादुर, वीर, दबंग या युयुत्सु? बताइए। यहां पर एकार्थी शब्द, जिन शब्दों का प्रयोग अनेक शब्दों के स्थान पर किया जाए उनको आप एकार्थी शब्द या एक शब्द कहते हैं। आपने महाभारत में नाम सुना होगा युयुत्सु का। कौरव था एक, उसका नाम युयुत्सु था। उसका मतलब यह हुआ जो युद्ध करने का इच्छुक हो या फिर जो युद्ध करने के लिए हमेशा उत्सुक हो, युयुत्सु। ऑप्शन नंबर डी यहां पर होगा। तीसरा क्वेश्चन कहता है जो युद्ध में स्थिर रहता हो। ये एक बार फिर से जो है महाभारत के अंदर से एक किरदार का नाम आ जाएगा। जो युद्ध में हमेशा स्थिर रहता हो वो होता है युधिष्ठिर। सबसे बड़ा पांडव था ये युधिष्ठिर, तो इसके नाम का मतलब था जो हमेशा युद्ध में स्थिर रहे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है, जिसके समान कोई दूसरा ना हो, यानी कि जिसके कोई टक्कर का ना हो। अलौकिक, अंतर्दर्शी, अद्वितीय या अति सुंदर? बताइए। जिसके समान कोई दूसरा ना हो, अद्वितीय।
अगला क्वेश्चन है, रात्रि में घूमने वाला, निशाचर, द्रुतगामी, नभचर या दुर्चर, बताइए। देखिए पहले तो मैं बता देता हूं, अगर आपसे बात करें द्रुतगामी की, इसका मतलब है तेज चलने वाला, तेज चलने वाला। अगर हम बात करें नभचर का तो इसका मतलब है नभ में चलने वाला, आकाश में। और अगर हम बात करें रात्रि में घूमने वाला तो उसका मतलब हो जाएगा निशाचर। कहते हैं ना, अगर आपको रात को आप पढ़ते हैं तो आप निशाचर प्रवृत्ति के हैं, तो निशाचर बोलेंगे। क्यों? क्योंकि निशा का मतलब हुआ रात और चर का मतलब हुआ जागना, जो रात को जागता है, जो घूमता है, रात को घूमने वाला। किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना, अतिशोक्ति, अतिशयता, अतिउक्ति या अनिवर्चनीय, क्या कहते हैं बताइए। देख, किसी भी चीज को बढ़ा चढ़ाकर कहने को आप अतिशयोक्ति बोलते हैं। अगर आप कहें कि मैं पढ़ाई को ही जिंदगी का सार बोल दूं तो ये अतिशयोक्ति ना होगी, मतलब ये कुछ बढ़ा चढ़ाकर कहना ना होगा। शरण पाने का इच्छुक, शरण पाने का इच्छुक, आंसर होगा शरणार्थी, जो शरण पाने का इच्छुक है। जो केवल अपने स्वार्थ की सोच रखता है वो स्वार्थी, और जो शरण पाने को इच्छुक है वो शरणार्थी। ऑप्शन नंबर बी। जहां जाना कठिन हो, अगम्य, दुर्गम, कष्टपूर्ण या कठिनतम, बताइए। जहां जाना कठिन हो यानी कि वेरी डिफिकल्ट टू रीच, कोई जगह जहां पर बहुत डिफिकल्ट हो पहुंचना, उसके लिए वाक्य के लिए एक शब्द बताओ। अनेक शब्दों के स्थान पर जहां पर आप प्रयोग करेंगे एक शब्द, वो वाक्यांशों के लिए एक शब्द होगा। और ऐसी जगह दुर्गम होती है। आपने सुना नहीं होगा कि माउंट एवरेस्ट के रास्ते काफी दुर्गम हैं, वहां पर पहुंच पाना बहुत मुश्किल है, जिसे जीता ना जा सके, बताइए। देखिए, जिसे जीता ना जा सके उसको बोलते हैं अजेय, ऑप्शन नंबर ए। जिसमें बुढ़ापा ना आए वो हो जाएगा अजर। अगर अजर की बात करें तो इसका मतलब है जिसमें या जिसका बुढ़ापा न आए, ठीक है। अमर का मतलब क्या होगा? जिसे मारा न जा सके वो अमर, लेकिन जिसे जीता ना जा सके वो हो जाएगा अजय। अगला है जिसकी ग्रीवा सुंदर हो। अब देखिए ये रामायण से आ गया है एक, एक पार्ट, एक पात्र, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो। ग्रीवा का मतलब होता है गर्दन, उसको बोलेंगे सुग्रीव। सुग्रीव का मतलब था जिसकी गर्दन सुंदर हो, ठीक है ना। सुलोचन किसको बोलेंगे? जिसकी आंखें सुंदर हो, जिसकी आंखें सुंदर हो। तो दोस्त आज की इस वीडियो को मैंने जब शुरू किया तब आपसे क्या कहा था? मैंने आज की ये वीडियो जब शुरू की तो तब आपसे कहा था कि इस पूरी वीडियो को मिस नहीं करना, क्योंकि इस पूरी वीडियो में आपके लिए सबसे जबरदस्त क्लासेस आएंगी, सबसे जबरदस्त वीडियो आएंगी। तो इस पूरी वीडियो में मैंने आपसे जबरदस्त क्वेश्चन पूछे और वो क्वेश्चन थे जैसे कि जिसकी ग्रीवा सुंदर हो वो हो गया आपका सुग्रीव। उससे पहले वाला क्वेश्चन पूछा जिसे जीता ना जा सके, उसका आंसर आपका क्या आ गया था? उसका आंसर आ गया था अजय। उससे पहले वाला क्वेश्चन जब मैंने पूछा तब जहां जाना कठिन हो उसको बोलते हैं दुर्गम। उससे पहले पूछा शरण पाने का इच्छुक, शरण पाने का इच्छुक वो हो गया आपका शरणार्थी। उससे पहले पूछा जिस बात को बड़ा चढ़ाकर कहा गया हो वो हो गई अतिशयोक्ति। रात्रि में घूमने वाला निशाचर, जिसके समान कोई दूसरा ना हो अद्वितीय, जो युद्ध में हमेशा स्थिर रहे युधिष्ठिर, और युद्ध करने का इच्छुक युयुत्सु, और सागर की आग के लिए बाडवाग्री होने ये वर्ड यूज किया जाता है। तो ये आपकी टॉप टेन की वीडियो थी जो मैंने आपके सामने लेकर आया हूं मैं, जिसको तो लाइक जरूर करें आप वीडियो को, नीचे कमेंट जरूर करना है आपको, गुरु दक्षिणा इतनी ही है आपकी। और ऐप को इंस्टॉल करके हमारा सब्सक्रिप्शन लेना, क्योंकि 90% चीजें आपके CTET के एग्जाम में हमारी ऐप के अंदर से ही आएंगी, क्योंकि इसके अंदर नोट्स, पीडीएफ और मॉक टेस्ट आपको भर भर के मिल जाएंगे दोनों लैंग्वेज में, और यहीं से आपका एग्जाम आएगा। तो देरी बिल्कुल नहीं करनी है, सब्सक्राइब करना है चैनल को, और ये जो ऐप मैंने बताई है इसको आप इंस्टॉल करके अपने फ़ोन में ज़रूर सब्सक्रिप्शन ले लें, क्योंकि दोस्त ये जो भी मैंने आपको क्वेश्चंस कराए हैं ये सब के सब भी आपको हमारी ऐप के अंदर मिल जाएंगे। और ख़ास बात ये है हमारी ऐप के अंदर कि अब की बार जो CTET का एग्ज़ाम है उसमें आप देखेंगे कि वो काफ़ी दिनों के बाद हो रहा है।
और मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं कि खासकर मेरे स्टूडेंट्स जो मेरी वीडियोस को देखते हैं उनके पास किसी कंटेंट की कमी हो या फिर उन्हें दिक्कत महसूस हो किसी भी चीज़ की। तो उसी के लिए मैंने ये ऐप आपके लिए बनवाई थी, जो कि आपके लिए मोर देन इम्पोर्टेंट है और मोर देन इनफ है CTET के एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। तो CTET के एग्ज़ाम को क्लियर करना आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, आप ज़रूर इंस्टॉल करें ऐप को, इससे आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी। कई बार मैं वीडियो डालता हूं, आप तक नोटिफिकेशन पहुंचती नहीं है, तो ये वाली दिक्कत भी हमारी ऐप से जो है सोल्व हो जाएगी। तो देर किस बात की है। और आप नीचे कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर लिखिएगा कि ये जो क्वेश्चंस आपने थोड़ी देर पहले किए थे वो आपको लगे कैसे, ठीक है। तो चलिए दोस्त, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात करता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है।